हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस कर रहे हैं question number second, exercise 5.1, introduction to Euclid geometry, class ninth का ये क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है, give a definition for each of the following terms. आपके पास कुछ टर्म है, उनकी आपको डेफिनेशन नोट करनी है। Are there other terms that need to be define first. इसमें अगर कोई और पार्ट जो नीड जिसकी आवश्यकता है उसको भी डिफाइन करना है। What are they, वो कौन कौन से हैं, and how might you define them. तो देखिए, सबसे पहले ही जो पॉइंट दे रखा है वो कौन सा दे रखा है, पैरेलल लाइन। तो पैरेलल लाइन क्या होती है, जैसे हमारे पास एक लाइन ये हो गई, ठीक है, और दूसरी लाइन ये हो गई, एल और एम, ये दो लाइन है। जब कोई भी दो लाइन आपस में कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं करती, कहीं भी नहीं मिलती, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइन। इसका जैसे सबसे सिंपल एग्जांपल कौन सा हो गया, रेलवे ट्रैक, ठीक है। तो ये जो पैरेलल लाइन है ये आपस में कहीं भी नहीं मिलती है, इस टाइप का ये इसका फिगर है। तो आप नोट कर देंगे इसकी डेफिनेशन में, सिंपल सी डेफिनेशन नोट कर रहे हैं, two line which have no common point, no common points is called parallel line, parallel line, ठीक है। तो क्या हो गई, दो लाइन जो आपस में मिलती नहीं है, मिलती नहीं है तो इसका मतलब जब आप इसको प्रोड्यूस करेंगे तो इसमें कोई भी कॉमन पॉइंट नहीं आएगा। इन दोनों के बीच की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो क्या मिलेगी आपको, इक्वल मिलेगी। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइन। तो कोई भी कॉमन पॉइंट नहीं है तो उसको आप क्या बोलेंगे, पैरेलल लाइन। इसमें रिक्वायरमेंट देखिए, इसमें जो भी चीज़ रिक्वायरमेंट थी वो उसके बारे में बताना है। तो एक तो आपको क्या चीज़ रिक्वायरमेंट थी इसमें, लाइन, ठीक है, ये लाइन हो गई जैसे, और दूसरा क्या था, पॉइंट, कोई भी कॉमन पॉइंट नहीं है। तो आपको एक तो इसमें लाइन और दूसरा पॉइंट्स, तो लाइन एंड पॉइंट्स इनको भी डिफाइन करना है। तो देखिए लाइंस, लाइन क्या होती है भाई, ब्रेथलेस होती है, आपको बता रखा था पॉइंट में स्टार्टिंग में ही। और पॉइंट, पॉइंट भी क्या, क्या होता है, जिसके कोई भी पार्ट नहीं होते। तो ये हो गए आपको, जैसे इंट्रो वाले पार्ट के अंदर मैंने बताया था लाइन पॉइंट्स, इनकी डेफिनेशन बताई थी क्या होते हैं, तो वो आप डेफिनेशन नोट कर देंगे यहाँ से, ठीक है। लाइंस जिसकी ब्रेथलेस होती है वो लाइन होती है, और पॉइंट जिसके कोई भी पार्ट नहीं हो सकते वो क्या होते हैं, पॉइंट होते हैं। सेकंड पार्ट हमारे पास क्या है, perpendicular line. Second part perpendicular line.
परपेंडिकुलर लाइन क्या होती है? परपेंडिकुलर लाइन देखिए, जब आपके पास दो लाइनें हैं, एक लाइन ये हो गई, ठीक है, और दूसरी लाइन ये हो गई, पी और क्यू दो लाइनें हैं, ये हो गई पी लाइन आपके पास और ये हो गई क्यू लाइन। जब दो लाइन इंटरसेक्ट करती है एक पॉइंट पे, ठीक है, और वहाँ पे जो एंगल बनता है वो कितने डिग्री का बनता है? 90 डिग्री का एंगल बनता है, राइट एंगल बनता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है। तो परपेंडिकुलर लाइन में आप क्या नोट कर देंगे? Perpendicular line, two line intersect at right angle, दो लाइनें आपस में इंटरसेक्ट करती है और वहाँ पे क्या बनता है? मेक एन राइट एंगल, और वहाँ पे राइट एंगल बनता है तो उसको हम क्या बोलेंगे? Perpendicular line. Two line intersect at right angle is called, उसको आप क्या बोलेंगे? Perpendicular line. Perpendicular line. Clear. Perpendicular line को आप नोट कैसे करते हैं? इस टाइप से नोट करते हैं। ये परपेंडिकुलर लाइन हो गई, क्लियर। जैसे ये हो गया A B C D O, तो ओ सी परपेंडिकुलर है किसके ऊपर? ए बी पे। इस टाइप से नोट करते हैं। और इसके अंदर वो पॉइंट बताने हैं जो आपने यूज कर रखे हैं। तो एक तो क्या हो गई, लाइन यूज कर रखी है, और लाइन की डेफिनेशन तो आपको मालूम ही है, ठीक है। लाइन क्या होती है? जिसमें ब्रेथ नहीं होती, ब्रेथलेस होती है। और नेक्स्ट ये इंटरसेक्ट करती है एक पॉइंट के ऊपर, पॉइंट पॉइंट आप नोट कर देंगे। पॉइंट क्या होते हैं? जिसके कोई भी पार्ट नहीं होते, ठीक है। और क्या हो रहा है? एंगल, देखो राइट एंगल के ऊपर तो एंगल का यूज हो रहा है, तो एंगल, एंगल क्या होते हैं? दो रे आपस में एक ही पॉइंट पे मिलती है तो क्या बनता है? एंगल। तो एंगल के डेफिनेशन आप क्या बोल देंगे? Two ray meet at a point, दो रे एक पॉइंट पे मिलती है तो क्या बनाती है? एंगल बनाती है। तो ये पॉइंट हमारे क्या हो रहे थे? यूज हो रहे थे। Clear. Third point, line segment क्या होती है? लाइन सेगमेंट जैसे आपने ये लाइन लगाई, ठीक है, जिस पे ये दोनों एंड पॉइंट है, ए और बी, इसको हम क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट। और इसको नोट करते हैं किस टाइप से, ए बी इस टाइप से। लाइन क्या होती है, इस टाइप से लाइन होती है जो दोनों साइड एक्सटेंड कर सकते हो आप। ये क्या हो गई लाइन। इसको आप नोट कैसे करते हैं, जैसे सी डी है तो इसको हम नोट क्या करेंगे, सी डी, और इस टाइप से आप नोट करते हैं। तो लाइन सेगमेंट क्या हो गई, ए बी, जिसके अंदर दोनों क्या हो, एंड पॉइंट हो, उसको हम क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट। फिक्स डिस्टेंस होती है, दो पॉइंट के बीच की जो फिक्स डिस्टेंस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, लाइन सेगमेंट। तो a line segment have two end point. तो एक line, a line which have two end point, which have, जिसके पास क्या हो भाई, दो एंड पॉइंट हो, एक लाइन जिसमें टू एंड पॉइंट हो उसको आप क्या बोल देंगे, लाइन सेगमेंट बोल देंगे, which have two end points, ठीक है, two end points is called line segment, उसको आप क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट बोल देंगे। क्लियर। अब लाइन सेगमेंट में आपके पास क्या यूज हो रहे हैं भाई, कौन कौन से पॉइंट यूज हो रहे हैं। एक तो आपके पास लाइन यूज हो रही है, ठीक है, और दूसरा आपके पास क्या यूज हो रहा है, पॉइंट यूज हो रहा है, और दोनों को बता ही रखा है। क्लियर। इंट्रो में इनकी डेफिनेशन वगैरह भी बता रखी है, बाकी बेसिक चीज़ें हैं ये आपको मालूम भी होगी। लाइन क्या होती है, ब्रेथलेस, पॉइंट क्या होते हैं जिसमें पार्ट नहीं होते, ये चीज़ें इसके अंदर यूज हो रही है। फोर्थ पॉइंट लेते हैं इसका। फोर्थ पॉइंट में रेडियस ऑफ ए सर्कल के बारे में डिस्कस कर रखा है। तो रेडियस ऑफ सर्कल, सर्कल का रेडियस क्या होता है, देखिए सर्कल क्या होता है, एक कोई भी फिक्स पॉइंट ले लिया आपने, ये हो गया फिक्स पॉइंट, ठीक है। इस फिक्स पॉइंट से आपने कंपास ओपन किया एक फिक्स डिस्टेंस का, तो आपने डिस्टेंस एक ली, कोई भी डिस्टेंस आपने ली, उतना कंपास ओपन किया और वहाँ से इस फिक्स पॉइंट पे कंपास रख के और आपने मूव करना स्टार्ट किया। तो इस टाइप से जब आप मूव करेंगे तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, सर्कल हो जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर जो रेडियस होती है वो क्या होती है, ये क्या बन गया, सरकमफ्रेंस हो गया सर्कल का। सरकमफ्रेंस पे आप कोई भी पॉइंट लेते हैं, सरकमफ्रेंस के उस पॉइंट से और सेंटर के जो पॉइंट है, जो सेंटर है, इसके बीच की जो डिस्टेंस होती है इसको हम क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं। यानी कि क्या हो गया, सेंटर से और सरकमफ्रेंस के जो बीच की डिस्टेंस हो गई उसको आप क्या बोलेंगे, रेडियस। एक सर्कल में आप सरकमफ्रेंस कहीं भी पॉइंट लो, सेंटर से उसकी डिस्टेंस क्या मिलेगी, इक्वल मिलेगी। तो ये हो गई हमारे पास रेडियस।
The distance of a point on the circumference of a circle from centre, circumference पे कोई भी पॉइंट उसके सेंटर से ज्वाइन करते हैं तो वो हमारे पास क्या होती है, रेडियस ऑफ ए सर्कल। अब इसके अंदर जो पॉइंट यूज हो रहे हैं वो कौन कौन से पॉइंट यूज हो रहा है, एक तो सर्कल हो रहा है, ठीक है, और दूसरा क्या हो रहा है, पॉइंट हो रहा है, फिक्स पॉइंट हो गया, ये तो हो गया पॉइंट, ये सरकमफ्रेंस हो गया, ठीक है, तो ये सर्कल हो गया, सर्कल की डेफिनेशन आप इसमें नोट कर लेंगे। नेक्स्ट पॉइंट स्क्वायर, तो फिफ्थ पार्ट में स्क्वायर के बारे में डिस्कस कर रखा है। स्क्वायर क्या होता है भाई, कोई भी क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, जिसके अंदर सभी साइडें क्या हो, इक्वल हो, और सभी एंगल कितने डिग्री के हो, 90 डिग्री के हो। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, जिसके अंदर फोर साइड हो, a bounded figure by four line segment, कोई भी बाउंडेड फिगर है जो कितने फोर लाइन सेगमेंट से बना हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रिलेटरल। तो क्वाड्रिलेटरल में अगर सभी साइड इक्वल है और एंगल 90 डिग्री के हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्क्वायर बोलेंगे, स्क्वायर। जैसे ये फोर लाइन सेगमेंट से बाउंडेड एक फिगर हो गया, ये चारों साइडें हमारे पास क्या है, इक्वल है, ए बी सी और डी। ए बी इक्वल है बी सी के, बी सी इक्वल है सी डी के और सी डी इक्वल है डी ए के। और जो एंगल बना हुआ है वो एंगल हमारे पास कितने के हैं, 90 डिग्री के हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, स्क्वायर बोलेंगे। एक quadrilateral whose four side are equal, simple definition है, ऐसी कोई डेफिनेशन मैंने नोट नहीं की जो आपकी समझ से बाहर है, आराम से आप समझ सकते हो। एक quadrilateral whose four side are equal and each angle is right angle, सभी साइड इक्वल और एंगल कितने डिग्री के बन रहे हैं, 90 डिग्री के, इज कॉल्ड स्क्वायर। अब इसके अंदर वो पॉइंट और बताने जो इसमें यूज हो रहे हैं, तो क्या यूज हो रहा है, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है भाई, ऐसे bounded by four line segment is called quadrilateral. Point क्या हो गया, a point which है नो पार्ट्स, जिसके कोई भी पॉइंट नहीं होते, ठीक है, ये पॉइंट यूज हो रहे हैं, साइड लाइन यूज हो रही है, लाइन सेगमेंट, ठीक है, और क्या एंगल, एंगल क्या होते हैं, two ray meet a point, दो रे एक पॉइंट पे मिलती है तो क्या बनाता है, एंगल। तो ये पॉइंट थे जो इसमें यूज हो रहे थे, क्लियर। तो ये था स्क्वायर के बारे में, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड, क्लियर। तो इस टाइप से आपको ये सोल्व करना था। Thank you friends.